प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हो आप? उम्मीद है अच्छे होंगे। आज का हमारा टॉपिक है सम्मिश्र संख्याएँ एवं द्विघात समीकरण भाग दो। इसमें हम पढ़ेंगे दो सम्मिश्र संख्याओं का गुणन, दो सम्मिश्र संख्याओं का अंतर व भागफल, सम्मिश्र संख्याओं के योग एवं गुणन के गुण और इनके ऊपर आधारित प्रश्न। दो सम्मिश्र संख्याओं का गुणन। आइए बच्चों देखते हैं दो सम्मिश्र संख्याओं को कैसे गुना करना है। दो सम्मिश्र संख्याएँ z1 a plus iota b व z2 c plus iota d का गुणन z1 गुना z2 निम्नलिखित रूप से ज्ञात किया जाता है। Z1 गुना z2 बराबर a plus आइटा बी गुना c plus iota d। बच्चों, हमने यहाँ पे वही नियम प्रयोग करना है जो कि हम छोटी कक्षाओं में x प्लस वाई गुना a प्लस बी को गुना करते वक्त करते थे। जैसे हम क्या करते थे, जब इन दोनों को आपस में गुना करना है तो पहले x को a से, फिर x को b से, फिर y को a से और y को b से गुना करते थे। वैसे ही हमने यहाँ पे इनको गुना करना है। पहले a को c से गुना करेंगे और आयोटा d से, तो a को c से करेंगे ac प्लस a गुना iota d iota a d plus, अब इस आयोटा b को करेंगे c से फिर d से, तो आयोटा b गुना c iota b c plus iota b गुना आयोटा d, आयोटा गुना आयोटा, आयोटा की दो लिखेंगे गुना में बी डी बराबर। अब हमने बच्चों सीखा था कि आयोटा दो का जो मान है वो माइनस वन होता है, तो आयोटा दो का मान हम यहाँ पे माइनस एक पुट करेंगे, ए सी माइनस एक गुना बी डी, तो माइनस एक गुना B D minus B D हो जाएगा। ए सी और बी डी को इकट्ठा करके लिखेंगे A C minus B D plus, इन दोनों पदों में से आयोटा हम बाहर कॉमन निकाल लेंगे, तो आयोटा को बाहर लिखेंगे, आयोटा गुना में A D plus B C आ जाएगा। तो वैसे ही हमने इसको गुना करना है जैसे हम छोटी कक्षाओं में इनको गुना करते थे। उदाहरण के लिए देखते हैं, दो प्लस आइटा तीन गुना माइनस छः प्लस आइटा पाँच, इन दोनों को हमने गुना करना है। तो पहले दो को करेंगे माइनस छः से, दो को करेंगे फिर आइटा पाँच से। तो दो को माइनस छः से किया माइनस बारह, दो को आइटा पाँच से किया तो आइटा दस या दस आइटा आएगा। फिर आइटा तीन को करेंगे, आइटा तीन गुना माइनस छः माइनस के अठारह आइटा, आइटा तीन गुना आइटा पाँच, तो आइटा गुना आइटा, फिर यहाँ लिखेंगे आइटा की दो और तीन गुना दो, तीन गुना पाँच, सॉरी पंद्रह आ जाएगा, पंद्रह आइटा की दो। तो आइटा की दो का मान फिर माइनस एक हमने यहाँ भरना है, तो माइनस बारह, इसका मान हम जब माइनस एक भरेंगे तो ये माइनस पंद्रह बन जाएगा। दस आइटा में से अठारह आइटा हम माइनस करेंगे तो माइनस के आठ आइटा रह जाएंगे। तो माइनस बारह माइनस पंद्रह करेंगे, माइनस के सत्ताईस हो गए बच्चों, तो माइनस सत्ताईस माइनस आठ आइटा आ गया। तो इस तरह से हमने इसको गुना करना है। दो सम्मिश्र संख्याओं का अंतर। आइए अब देखते हैं कि दो सम्मिश्र संख्याओं को हमने कैसे घटाना है आपस में। तो जैसे हमने इनको जोड़ा था बच्चों, वैसे ही हम इनको घटाएंगे। किन्हीं दी गई सम्मिश्र संख्याओं, कोई भी दो सम्मिश्र संख्याएं ले लें, z1 बराबर a प्लस आइटा बी व z2 बराबर c प्लस आइटा डी। तो z1 माइनस z2 दोनों सम्मिश्र संख्याओं का अंतर z1 माइनस z2 बराबर लिखेंगे a plus iota b minus c plus iota d। तो बच्चों जैसे हमने यहाँ जोड़ा था इनको कि वास्तविक भाग को वास्तविक भाग में और काल्पनिक भाग को काल्पनिक भाग में, तो दोनों के वास्तविक भाग यहाँ पे हम आपस में घटाएंगे और काल्पनिक भाग हम यहाँ पे आपस में घटाएंगे। तो a माइनस सी लिखेंगे, दोनों वास्तविक भागों का अंतर, और iota b minus iota d, iota b minus iota d में आइटा को बाहर लिखेंगे, दोनों काल्पनिक भागों का अंतर। दो सम्मिश्र संख्याओं का भागफल। अब दो सम्मिश्र संख्याओं को आपस में कैसे हमने भाग करना है बच्चों, किन्हीं दी गई सम्मिश्र संख्याओं z1 व z2 के लिए जहां z2 जीरो नहीं होगा, z1 बटे में z2। अब z1 बटे में z2 जब हमने लिखा है तो वहाँ एक आ, लिखा है कि z2 जीरो नहीं है, z2 जीरो नहीं है। अगर z2 बच्चों जीरो हो जाएगा तो वो अपरिभाषित हो जाएगा। जैसे z1 बटे में अगर मैं जीरो ले लूँगा तो ये अपरिभाषित हो जाएगा क्योंकि जीरो से हम भाग नहीं कर सकते। तो z2 यहाँ पे ज़ीरो नहीं होना चाहिए। Z1 बटे z2 जब हम लिखते हैं, जैसे इन दोनों को मैं भाग करूँगा a प्लस आइटा बी बटे c प्लस आइटा डी। तो बच्चों यहाँ पे जो हमारा हर है, हम हर बार यहाँ पे हर को प्रमेयीकरण करेंगे।
सम्मिश्र संख्याओं के गुण। सम्मिश्र संख्याओं के योग निम्नलिखित गुणों को संतुष्ट करते हैं। पहला गुण है संवरक का नियम। संवरक का नियम बच्चों क्या है? जैसे मैं कोई दो प्राकृत संख्याओं को जोड़ूं, मान लो दो और तीन को जोड़ेंगे तो जो इनका उत्तर है वो भी एक प्राकृत संख्या आ रहा है, वो भी उसी समुच्चय में आ रहा है जिसमें दो और तीन थे, तो वहाँ पे संवरक का नियम लागू होता है। तो दो सम्मिश्र संख्याओं का योगफल भी एक सम्मिश्र संख्या होती है। हमने ये सीखा था कि जब हम दो सम्मिश्र संख्याओं z1 और z2 को जोड़ते हैं तो जो इनका उत्तर आता है z1 प्लस z2 करके जो आता है वो भी एक सम्मिश्र संख्या ही होती है, इसलिए सम्मिश्र संख्या के अंदर संवरक का नियम लागू होता है। क्रम विनिमय नियम। क्रम विनिमय नियम में बच्चों हमने छोटी कक्षाओं में सीखा था, जैसे तीन प्लस चार बराबर चार प्लस तीन होता है, तो हम इनके क्रम को बदल सकते हैं। तीन पहले लिखें या चार पहले लिखें, इन दोनों का जो उत्तर है वो सात ही आएगा। तीन प्लस चार भी सात होते हैं और चार प्लस तीन भी सात होता है। उसी तरह से सम्मिश्र संख्याओं के अंदर भी हम इनके क्रम को बदल सकते हैं। Z1 plus Z two, Z one को पहले लिखें या Z two plus Z one, Z two को पहले लिखें, इन दोनों का जो योग है वो बराबर ही आएगा। तो यहाँ पे क्रम विनिमय का नियम भी लागू होता है। साहचर्य नियम। किन्हीं तीन सम्मिश्र संख्याओं Z1, Z2 और Z3 के लिए बच्चों साहचर्य नियम में हमें तीन सम्मिश्र संख्याएँ चाहिए होती हैं। तो इन साहचर्य नियम के अनुसार क्या होगा, Z1 प्लस Z2 ब्रैकेट में, यानी Z1 प्लस Z2 को हम पहले जोड़ लें, फिर उसके अंदर Z3 को जोड़ेंगे, या Z2 और Z3 को ब्रैकेट में लिख के फिर उसमें Z1 को जोड़ें, इन दोनों का उत्तर बराबर आता है। इसे हम साहचर्य का नियम कहते हैं। अगला नियम है बच्चों योज्य तत्समक। प्रत्येक सम्मिश्र संख्या z के लिए z प्लस जीरो बराबर z होता है, अतः जीरो को हम योज्य तत्समक कहते हैं। जैसे बच्चों पूर्णांकों के अंदर कोई दो पूर्णांक ले लीजिए आप, चार प्लस जीरो या फिर माइनस दस ले लूँ, इसमें भी जीरो को जोड़ूंगा तो जो उत्तर है वो चार प्लस जीरो करूँगा तो चार आएगा, माइनस दस प्लस जीरो करूँगा तो माइनस दस आएगा। तो जीरो यहाँ पे योज्य तत्समक कहलाता है। योज्य तत्समक के अनुसार जो हमारा उत्तर है वो वही आना चाहिए। चार में अगर जोड़ रहा हूँ तो चार ही आना चाहिए, माइनस दस में जोड़ रहा हूँ तो माइनस दस ही आना चाहिए। उसी तरह से सम्मिश्र संख्याओं के अंदर Z में अगर मैं जीरो जोड़ूंगा तो z आता है। जैसे कि कोई सम्मिश्र संख्या ले लें, तीन प्लस चार आयटा, इसमें मैं जब जीरो जोड़ूंगा तो तीन प्लस चार आयटा ही आएगा। तो यहाँ पे हम जीरो को योज्य तत्समक कहते हैं। योज्य प्रतिलोम, प्रत्येक सम्मिश्र संख्या z बराबर a प्लस आइटा b के लिए हमारे पास एक सम्मिश्र संख्या minus a minus iota b यानी कि माइनस जेड प्राप्त होती है, जिसके लिए z प्लस ये जो माइनस जेड हमारे पास आई, z को इसमें जब जोड़ेंगे तो ज़ीरो के बराबर आना चाहिए। बच्चों अभी हमने पढ़ा था कि ज़ीरो को हम योज्य तत्समक कहते हैं। तो जो आपका योज्य प्रतिलोम होता है, योज्य प्रतिलोम यानी कोई सम्मिश्र संख्या z लिख दूं प्लस इसमें योज्य प्रतिलोम को जब मैं जोड़ूंगा तो मेरे पास उत्तर में योज्य तत्समक आना चाहिए। योज्य तत्समक z प्लस योज्य प्रतिलोम, योज्य प्रतिलोम। अब यहाँ पे हम z में क्या जोड़ेंगे कि हमारे पास जीरो आ जाए। जैसे कि पूर्णांकों को लें, पाँच कोई पूर्णांक है, पाँच में मैं क्या जोड़ूं कि मेरे पास योज्य तत्समक जीरो आ जाए। तो पाँच में बच्चों जैसे हमें पता है माइनस पाँच को जोड़ेंगे तो पाँच माइनस पाँच करेंगे तो ज़ीरो आएगा। ठीक उसी तरह से हम z के अंदर माइनस जेड को जोड़ेंगे तो वो ज़ीरो के बराबर आता है। ज़ीरो जो कि आपका योज्य तत्समक है सम्मिश्र संख्याओं के लिए। Z प्लस माइनस जेड बराबर ज़ीरो, तो z को हम माइनस जेड का, z को माइनस जेड का और माइनस जेड को z का, दोनों एक दूसरे के योज्य प्रतिलोम कहलाते हैं। तो z को माइनस जेड का व माइनस जेड को z का योज्य प्रतिलोम कहा जाता है। तो बच्चों इसके ऊपर हमारे पास कुछ प्रश्न आ सकते हैं, जैसे माइनस दो प्लस चार आयटा का योज्य प्रतिलोम क्या होगा। तो माइनस दो प्लस चार आयटा का योज्य प्रतिलोम क्या होगा? यहाँ पे हमने इनके चिन्ह को चेंज करना है, माइनस की जगह हम प्लस कर देंगे दो और प्लस की जगह माइनस कर देंगे। जब इस सम्मिश्र संख्या में इसको जोड़ेंगे माइनस दो प्लस दो, माइनस दो में दो जोड़ेंगे तो क्या आएगा बच्चों? जीरो, और चार आइटा में माइनस चार आइटा को जोड़ूंगा तो क्या आएगा फिर? जीरो आइटा आएगा। तो जब इसको इसमें जोड़ेंगे तो हमारे पास जीरो प्राप्त होता है। तो माइनस दो प्लस चार आइटा का योज्य प्रतिलोम क्या होगा? दो माइनस चार आइटा। सम्मिश्र संख्याओं के गुणन के गुण। बच्चों जैसे हमने योग के गुण पढ़े हैं उसी तरह से गुणन के गुण हैं, बिल्कुल वही हैं। यहाँ पे हम दो सम्मिश्र संख्याओं की गुणा के लिए पढ़ेंगे, वहाँ पे हमने दो सम्मिश्र संख्याओं के योग के लिए पढ़े थे। तो सम्मिश्र संख्याओं का गुणन निम्नलिखित गुणों को संतुष्ट करता है। पहला वही है संवरक नियम। संवरक नियम हमने पढ़ा था कि दो सम्मिश्र संख्याओं को जब जोड़ेंगे, जब जोड़ के लिए हमने पढ़ा था तो यहाँ पे हम उनको गुना करेंगे। जब दो सम्मिश्र संख्याओं को गुना करते हैं z1 गुना में z2, तो ये भी एक सम्मिश्र संख्या ही आती है। तो दो सम्मिश्र संख्याओं का गुणनफल भी एक सम्मिश्र संख्या ही होती है। तो ये सभी सम्मिश्र संख्याओं के लिए लागू होगा। सभी सम्मिश्र संख्याओं z1 तथा z2 के लिए z1 गुना z2 भी एक सम्मिश्र संख्या होता है। अतः सम्मिश्र संख्याओं में संवरक का नियम लागू होता है। दूसरा नियम बच्चों क्रम विनिमय नियम। क्रम विनिमय नियम में हमने जोड़ में पढ़ा था, जैसे तीन प्लस चार प्लस चार प्लस तीन दोनों साथ होते हैं। यहाँ पे भी हम वैसे ही पूर्णांकों के लिए जैसे पढ़ते हैं तीन गुना चार, यहाँ पे हम गुणन के गुण पढ़ रहे हैं तो तीन गुना चार बराबर चार गुना तीन, यानी इनके दोनों के क्रम को अगर मैं बदल कर लिख दूं, तीन को पहले लिखूं या चार को पहले लिखूं, गुना में दोनों का जो उत्तर है वो बारह ही आएगा। क्रम बदलने से यहाँ गुना में कोई फर्क नहीं पड़ता। उसी तरह से क्रम विनिमय नियम में किन्हीं दो सम्मिश्र संख्याओं के लिए z1 और z2 का जो गुणनफल है बराबर होगा z2 गुना z1 का गुणनफल। साहचर्य नियम, बच्चों अभी मैंने बताया था कि साहचर्य नियम के लिए हमें तीन सम्मिश्र संख्याओं की आवश्यकता होती है। तो किन्हीं तीन सम्मिश्र संख्याओं z1, z2 व z3 के लिए z1 गुना z2 को हम पहले इन दोनों को गुना कर लें, फिर z3 को गुना कर दें, या z2 और z3 को पहले गुना कर लें फिर z1 को गुना कर दें, तो इनकी जो गुना है तीनों की वो बराबर आती है। तो इसे हम साहचर्य का नियम कहते हैं। अगला नियम है गुणात्मक तत्समक। गुणात्मक तत्समक अभी हमने पढ़ा था योज्य तत्समक, उसी तरह से गुणात्मक तत्समक होता है। प्रत्येक सम्मिश्र संख्या z के लिए z गुना एक बराबर z होता है। जैसे पूर्णांकों के लिए भी माइनस पाँच को मैं किससे गुना करूं कि उत्तर में भी माइनस पाँच ही आ जाए। दस को मैं किससे गुना करूंगा कि मेरे पास दस ही आ जाए, तो बच्चों यहाँ पे एक आएगा। तो जैसे पूर्णांकों के लिए एक हमारा गुणात्मक तत्समक होता है, उसी तरह से सम्मिश्र संख्याओं में भी z को जब मैं एक से गुना करूंगा, एक यानी कि z गुना एक प्लस जीरो आयोटा, तो ये एक सम्मिश्र संख्या भी लग रहा है। तो z गुना एक प्लस जीरो आयोटा लिखूं या z गुना एक लिखूं, एक ही बात है, वो z ही आता है। तो एक को हम यहाँ पे गुणात्मक तत्समक कहते हैं। गुणात्मक प्रतिलोम, प्रत्येक सम्मिश्र संख्या z बराबर a प्लस आयोटा बी के लिए हमारे पास सम्मिश्र संख्या एक बटे a प्लस आयोटा बी, यानी इसका एक बटे हो जाएगा बराबर एक बटे z प्राप्त होता है, जिसके लिए z गुना एक बटे z बराबर एक। तो अभी मैंने बच्चों बताया था, जैसे कोई सम्मिश्र संख्या है z, यहाँ पे हमने गुणात्मक यानी गुना करना है, गुना उसका गुणात्मक गुणात्मक प्रतिलोम बराबर किसके आना चाहिए बच्चों, गुणात्मक तत्समक के, गुणात्मक तत्समक z गुना गुणात्मक प्रतिलोम। तो गुणात्मक प्रतिलोम z को मैं किससे गुना करूंगा, z को मैं किससे गुना करूंगा कि मेरे पास गुणात्मक तत्समक जो अभी हमने पढ़ा था एक, एक आ जाए। तो z को बच्चों एक बटे z से गुना करेंगे ताकि z और z काट के क्या आ जाए, एक आ जाए। तो z का जो गुणात्मक प्रतिलोम है वो एक बटे z होता है। Z का गुणात्मक प्रतिलोम एक बटे z, और अगर एक बटे z का पूछा जाएगा तो z होगा। Z का गुणात्मक प्रतिलोम हम ज्ञात करेंगे एक बटे z करके। तो एक बटे z, जैसे एक बटे z मैं लिखूंगा, यहाँ पे मेरे पास क्या आ जाएगा, एक बटे a प्लस आइटा बी। अब एक बटे आइटा बी जब एक सम्मिश्र संख्या यहाँ हर में आ गई, नीचे आ गई, तो हम यहाँ पे इसका प्रमेयीकरण करेंगे।
सभी प्रश्नों में बच्चों जब हमें पूछा जाएगा कि निम्न सम्मिश्र संख्याओं का गुणात्मक प्रतिलोम ज्ञात करो तो हम एक बटे लिख के उसका हम हर का प्रमेयीकरण वहाँ पे करेंगे। इसका जो उत्तर हमारे पास आएगा वो हमारा गुणात्मक प्रतिलोम होगा। आइए इसे एक उदाहरण से देखते हैं। दो माइनस तीन आयटा का गुणात्मक प्रतिलोम ज्ञात कीजिए। तो बच्चों हम लिखेंगे दो माइनस तीन आयटा का गुणात्मक प्रतिलोम बराबर एक बटे दो माइनस तीन आयटा। बच्चों अभी सीखा था कि किसी भी सम्मिश्र संख्या का गुणात्मक प्रतिलोम ज्ञात करना हो तो उसे एक बटे कर देंगे। अब ये एक बटे में आ गया तो इसको हमें इसमें हर का हमने प्रमेयीकरण करना है। तो हर का प्रमेयीकरण करते वक्त बच्चों आयटा का जो चिन्ह है माइनस, तो प्लस का कर लेंगे, अगर प्लस है तो माइनस का कर लेंगे। दो प्लस तीन आयोटा बटे दो प्लस तीन आयोटा बराबर आएगा। ऊपर एक गुना दो प्लस तीन आयोटा है तो ऊपर दो प्लस तीन आयोटा ही रह जाएगा। नीचे दो माइनस तीन आयोटा गुना दो प्लस तीन आयोटा, यानी ए माइनस बी गुना ए प्लस बी वाला सूत्र लग जाएगा, तो ए की दो माइनस बी की दो बन जाएगा बराबर दो प्लस तीन आयोटा ऊपर ऐसे ही लिखेंगे, नीचे चार। बच्चों जब हम इसको हल करेंगे तीन आयोटा की दो, तो ये मेरे पास क्या आएगा, तीन की दो करूंगा तो नौ, आयोटा की दो। अब हमें पता है कि आयोटा दो का मान क्या होता है, माइनस एक, तो आयोटा दो का मान माइनस एक भरूंगा तो ये मेरे पास हल करके क्या आ जाएगा, माइनस नौ। तो तीन आयोटा की दो को हल करके हमारे पास क्या आया, माइनस नौ। तो मैं यहाँ पे सीधा माइनस नौ लिख रहा हूँ बच्चों, माइनस नौ। अब माइनस गुना माइनस करेंगे तो नीचे क्या आ जाएगा, चार प्लस नौ बराबर तेरह, दो प्लस तीन आइटा बटे में तेरह, तो बराबर आ गया दो बटे तेरह प्लस तीन बटे तेरह आइटा। ये हमारा उत्तर आ गया। ये है आपका दो माइनस तीन आइटा का गुणात्मक प्रतिलोम। इसको बच्चों हमने बिल्कुल लास्ट पे a प्लस आइटा बी के रूप में लिखना है। A प्लस आइटा बी, देखो यहाँ पे आ गया था मेरे पास दो प्लस तीन आइटा बटे तेरह। ये तेरह जो था दो और तीन के नीचे दोनों के नीचे था, इसको मैंने अलग अलग करके लिखा है। क्यों? क्योंकि दो प्लस तीन आइटा मेरे पास वास्तविक भाग बन गया, प्लस आइटा, आइटा गुना तीन बटे तेरह जो है उसका काल्पनिक भाग बन गया। तो a प्लस आइटा बी का रूप यानी कि सम्मिश्र संख्याओं का मानक रूप, इस फॉर्म में हमने इसको लिखना है उत्तर को हर बार। आइए एक और उदाहरण देखते हैं इसी का। उदाहरण दो, सम्मिश्र संख्याओं माइनस तीन प्लस चार आइटा व दो माइनस पाँच आइटा के योग का गुणात्मक प्रतिलोम ज्ञात करो। यानी पहले हमने इनका योग ज्ञात करना है, के योग का, इन दोनों के योग का। पहले आपने इन दोनों के योग करना है, फिर जो आएगा उसका गुणात्मक प्रतिलोम ज्ञात करना है। तो पहले हम इनको जोड़ते हैं, माइनस तीन प्लस चार आइटा प्लस दो माइनस पाँच आइटा। बच्चों कैसे जोड़ते हैं दो सम्मिश्र संख्याओं को? उनके वास्तविक भाग को आप में आपस में जोड़ना है, माइनस तीन प्लस दो, माइनस तीन में मैं दो जोड़ूंगा तो क्या आएगा? माइनस एक। और उनके काल्पनिक भागों को आपस में जोड़ना है, चार आइटा माइनस पाँच आइटा, यानी चार आइटा में से पाँच आइटा माइनस करूंगा तो मेरे पास आएगा माइनस आइटा। अब इसका हमने गुणात्मक प्रतिलोम ज्ञात करना है, तो हम लिखेंगे माइनस एक माइनस आइटा का गुणात्मक प्रतिलोम बराबर एक बटे इसका एक बटे माइनस एक माइनस आइटा। अब बच्चों हमने इसको प्रमेयीकरण करना है, हर का प्रमेयीकरण, तो माइनस एक माइनस आइटा, यहाँ पे ध्यान रखना है हमने जब प्रमेयीकरण करते हैं तो माइनस एक का चिन्ह नहीं बदलना, बहुत सारे बच्चे ये गलती करते हैं, माइनस एक प्लस आइटा, आइटा का चिन्ह आपने बदलना है, यहाँ माइनस है तो यहाँ पे हम प्लस करेंगे, बटे में माइनस एक प्लस आइटा।
ऊपर एक गुना माइनस एक प्लस आइटा है तो वही रह जाएगा प्लस आइटा। हर में माइनस एक माइनस आइटा, माइनस एक प्लस आइटा, तो इसको मैं ए मान लूँ, a minus b a plus b, तो a minus b a plus b का सूत्र लगाएंगे, ए की दो माइनस बी की दो, तो माइनस एक की दो माइनस आइटा की दो बराबर आएगा माइनस एक प्लस आयोटा बटे में माइनस एक की दो करूंगा बच्चों एक, और आइटा की दो करेंगे तो माइनस एक, आइटा की दो का मान माइनस एक होता है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस एक प्लस आयोटा बटे में एक प्लस एक हो जाएगा दो। अब बच्चों हमने इसको अलग अलग करके लिखना है, इसको मानक रूप में लिखना होता है, ए प्लस आइटा बी के रूप में लिखना होता है, तो इसको हम अलग अलग करेंगे, माइनस एक बटे दो प्लस एक बटे दो आइटा, तो ये ए प्लस आइटा बी के रूप में हो गया। ये हमारा उत्तर है। ये आपका माइनस एक माइनस आइटा का गुणात्मक प्रतिलोम है। माइनस एक माइनस आइटा कैसे आया था, इन दोनों का योग करके। तो बच्चों यहाँ पे हम थोड़ा सा प्रश्न को बदल भी सकते हैं। सम्मिश्र संख्याओं माइनस तीन प्लस चार आइटा व दो माइनस पाँच आइटा के गुणन का, योग का, गुणन का, भाग का प्रतिलोम ज्ञात करें। तो आपको प्रश्न बदल के ऐसा भी आ सकता है। आइए एक और उदाहरण देखते हैं बच्चों। उदाहरण तीन, पाँच प्लस वर्गमूल दो आइटा बटे एक माइनस वर्गमूल दो आइटा को ए प्लस आइटा बी के रूप में व्यक्त करें, यानी कि इसको हमने मानक रूप में लिखना है। पाँच प्लस वर्गमूल दो आइटा बटे एक माइनस वर्गमूल दो आइटा को मानक रूप में व्यक्त करें। यहाँ पे हम लोग ए प्लस आइटा बी के रूप में व्यक्त करने की बजाय हम ऐसे भी लिख सकते थे को मानक रूप में व्यक्त करें। तो पाँच प्लस वर्गमूल दो आयोटा बटे में एक माइनस वर्गमूल दो आयोटा। अब बच्चों यहाँ पे हम हर का प्रमेयीकरण करेंगे। हर का प्रमेयीकरण करने के लिए हमने आयोटा का चिन्ह बदलना होता है। यहाँ पे एक प्लस, यहाँ पे माइनस है तो यहाँ प्लस लेके चलेंगे, वर्गमूल दो आयोटा बटे में एक प्लस वर्गमूल दो आयोटा।
बराबर। पाँच प्लस वर्गमूल दो आइटा को हमने गुना करना है, एक प्लस वर्गमूल दो आइटा से। तो बच्चों जैसे हमने गुना किया था पहले सम्मिश्र संख्या को दूसरी सम्मिश्र संख्या से, वैसे ही हमने यहाँ गुना करना है। पहले पाँच को एक से करेंगे, फिर पाँच को वर्गमूल दो से करेंगे, फिर वर्गमूल दो आइटा को करेंगे एक से, वर्गमूल दो आइटा को करोगे वर्गमूल दो आइटा से। तो ऐसे ही हम यहाँ पे गुना कर रहे हैं, पाँच गुना एक पाँच प्लस पाँच गुना वर्गमूल दो आइटा, तो पाँच वर्गमूल दो आयोटा प्लस वर्गमूल दो आइटा गुना एक, वर्गमूल दो आइटा ही लिखा जाएगा। वर्गमूल दो आइटा गुना वर्गमूल दो आइटा, तो वर्गमूल दो गुना वर्गमूल दो बच्चों कितना होता है? दो, और आइटा गुना आइटा क्या लिखेंगे? आइटा की दो। वर्गमूल दो गुना वर्गमूल दो दो हो जाएगा, आइटा गुना आइटा आइटा की दो हो जाएगा। नीचे हमारे पास क्या आ जाएगा? नीचे फिर वही सूत्र यूज करोगे, ए माइनस वर्गमूल दो आइटा, ए एक माइनस वर्गमूल दो आइटा, एक प्लस वर्गमूल दो आइटा, यानी a minus b a plus b, तो ए की दो माइनस बी की दो, तो एक की दो माइनस वर्गमूल दो आइटा की दो बराबर। इस आइटा दो का मान भरेंगे माइनस एक, तो पाँच, यहाँ पे माइनस एक भरूंगा तो माइनस एक गुना दो माइनस दो हो जाएगा, तो ये मेरे पास वास्तविक भाग बनेगा। पाँच वर्गमूल दो आइटा और एक वर्गमूल दो आइटा, इन दोनों को जोड़ूंगा पाँच वर्गमूल दो। जैसे आप पाँच एक्स और एक एक्स को जोड़ते हो कितने एक्स हो गए बच्चों? छः एक्स। उसी तरह से वर्गमूल दो, यहाँ पे एक वर्गमूल दो है, यहाँ पे पाँच वर्गमूल दो है, तो मेरे पास कुल हो जाएंगे छः वर्गमूल दो बटे में एक माइनस दो आइटा की दो। यहाँ पे भी आइटा की दो को हम माइनस एक भरेंगे, क्या आ जाएगा? पाँच माइनस दो करेंगे तीन प्लस छः वर्गमूल दो आइटा बटे में एक, आइटा दो का मान माइनस एक भरूंगा तो माइनस एक गुना माइनस प्लस हो जाएगा एक प्लस दो बराबर आ जाएगा तीन प्लस छः वर्गमूल दो आइटा बटे तीन। तो बच्चों इसको फिर हमने अलग अलग करके लिखना है इसके मानक रूप में, तीन बटे तीन प्लस छः वर्गमूल दो बटे तीन आइटा, तो तीन बटे तीन कितने हो गए? एक, छः बटे तीन, यहाँ पे छः को तीन से भाग करूँगा तो दो वर्गमूल दो बच जाएंगे।
ये हमारा उत्तर है। पाँच प्लस वर्गमूल दो आइटा बटे एक माइनस वर्गमूल दो आइटा को ए प्लस आइटा बी के रूप में हमने व्यक्त करना था। तो इसको हम प्रमेयीकरण करेंगे हर का एक माइनस वर्गमूल दो आइटा गुना एक प्लस दो वर्गमूल आइटा। यहाँ पे माइनस था तो यहाँ पे हम प्लस का चिन्ह लेके चलेंगे। प्रमेयीकरण करने के बाद जो आएगा उसको हमने मानक रूप में लिखना होता है। बच्चों आइए अब गृह कार्य को लेते हैं। गृह कार्य में आपने दो प्रश्न हल करने हैं। प्रश्न संख्या एक, वर्गमूल पाँच प्लस तीन आइटा का योज्य प्रतिलोम व गुणात्मक प्रतिलोम ज्ञात करें। प्रश्न संख्या दो, निम्नलिखित व्यंजक को a plus आइटा बी यानी मानक रूप में व्यक्त करें। प्रश्न है ब्रैकेट के अंदर तीन प्लस वर्गमूल पाँच आइटा गुना ब्रैकेट में तीन माइनस वर्गमूल पाँच आइटा, नीचे है हर में ब्रैकेट के अंदर वर्गमूल तीन प्लस वर्गमूल दो आइटा माइनस ब्रैकेट के अंदर वर्गमूल तीन माइनस वर्गमूल दो आइटा। तो इसको आपने मानक रूप में बदलना है। बच्चों उम्मीद करता हूँ आपको ये अध्याय समझ आ गया होगा। धन्यवाद।